Hello दोस्तों, Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान में आयोजित RPSC 1st Grade शिक्षक भर्ती परीक्षा 2022 के नवीनतम पाठ्यक्रम के अनुसार दोस्तों स्पेशल टॉपिक है भारतीय इतिहास का, जिसका नाम है राजस्थान और मुगल। आप सिलेबस देखोगे तो दोस्तों आपको वहाँ पर ये राजस्थान और मुगल का एक पॉइंट मिल जाएगा और उस पॉइंट के साथ में दोस्तों राणा सांगा, महाराणा प्रताप, मान सिंह, चंद्रसेन, राय सिंह और राज सिंह लिखा हुआ है। ठीक है, इस टॉपिक से संबंधित आज मैं आपको टॉप 80 प्रश्न है वो बताने वाला हूं और ये प्रथम पेपर के सिलेबस के अनुसार है। जो फर्स्ट पेपर है उसके सिलेबस के अनुसार है ये टॉपिक राजस्थान और मुगल, और जिसमें ये सभी राजा है वो कवर किए गए हैं। इन प्रश्नों के बाहर एक भी प्रश्न नहीं जाएगा, ये हमारी गारंटी है। परीक्षा में जाने से पहले दोस्तों इन सारे के सारे प्रश्नों को आपको पढ़कर जाना है। अगर आपने पिछली क्लासें नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे आपको अलग-अलग फोल्डर मिल जाएंगे ft Grade के नाम से। सारे के सारे फर्स्ट पेपर के सिलेबस के अनुसार है। First grade model paper, first grade school management, first grade भारतीय इतिहास, ft Grade राजस्थान कला संस्कृति, ft Grade, अ, राजस्थान इतिहास और ft Grade हिंदी व्याकरण के नाम से वहाँ पे अलग-अलग फोल्डर मिल जाएंगे। तो आप वहाँ जाकर पिछली क्लासें हैं वो जरूर देखें और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। और दोस्तों करंट अफेयर के लिए भी दोस्तों हम आपके लिए परीक्षा में कुछ प्रश्न पूछे जाने योग्य वो भी करवाऊंगा मैं आपको। ठीक है दोस्तों, देखिए यहां पर पहला प्रश्न है, राजस्थान के इतिहास में हिंदू पंथ यानी कि हिंदू पंथ किस शासक को कहा जाता है, बताइए। पहला प्रश्न है, राजस्थान के इतिहास में हिंदू पंथ किस शासक को कहा गया है? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा ये महाराणा सांगा को कहा गया है दोस्तों हिंदू पंथ। तो यहां पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। सेकंड नंबर प्रश्न है, महाराणा सांगा ने किस युद्ध में बाबर की सेना को हराया? महाराणा सांगा ने किस युद्ध में बाबर की सेना को हराया? सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों वो है बयाना का युद्ध। बयाना के युद्ध में हराया था दोस्तों राणा सांगा ने बाबर की सेना को। जो बयाना का युद्ध है ये दोस्तों 16 फरवरी को हुआ था। कब हुआ था? 16 फरवरी को हुआ था। ठीक है, 16 फरवरी 1527 को। और इसके ठीक एक महीने बाद यानी कि 17 मार्च 1527 को दोस्तों खानवा का युद्ध हुआ था, जिसमें राणा सांगा की हार हुई थी। ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें the number का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, खातौली युद्ध के विषय में निम्नांकित में से कौन सा कथन असत्य है? खातौली युद्ध के विषय में निम्नांकित में से कौन सा कथन असत्य है वो अपने को यहाँ पर बताना है। देखिए दोस्तों, यह युद्ध राणा सांगा एवं इब्राहिम लोदी के मध्य हुआ था, बिल्कुल सही है दोस्तों, ठीक है। और देखिए इसमें खातौली मेवाड़ एवं मारवाड़ सीमा पर स्थित सामरिक महत्व का स्थल है, गलत हो जाएगा दोस्तों। खातौली कहाँ पर है? तो दोस्तों ये बूंदी में है, ठीक है। ये अपना ब नंबर का ऑप्शन इसमें गलत हो जाएगा। देखिए इस युद्ध में राणा सांगा ने इब्राहिम लोदी के पुत्र को बंदी बना लिया था, ये भी बिल्कुल सही है। राणा सांगा इस युद्ध में विकलांग हो गया था, ये भी बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, खानवा युद्ध में राणा सांगा के घायल होने पर नेतृत्व संभाला था। तो बताइए राणा सांगा के खानवा के युद्ध में घायल हो जाने पर नेतृत्व है वो किसने संभाला था? ये संभाला था दोस्तों किसने? झाला अज्जा ने संभाला था। ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा झाला अज्जा ने। आगे देखिए, महाराणा सांगा के मृत शरीर का दाह संस्कार किस स्थान पर किया गया? महाराणा सांगा के मृत शरीर का दाह संस्कार है किस स्थान पर किया गया? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों अपना इसमें मांडलगढ़। मांडलगढ़ में किया गया दोस्तों। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, मांडलगढ़ भीलवाड़ा में। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे खानवा का युद्ध लड़ा गया था, मैंने अभी आपको बताया 17 मार्च 1527 ईस्वी को खानवा का युद्ध लड़ा गया। यहाँ पर छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, खानवा के युद्ध में बाबर के विरुद्ध राणा सांगा के पक्ष में कौन नहीं लड़ रहा था? खानवा के युद्ध में बाबर के, ठीक है, बाबर के विरुद्ध राणा सांगा के पक्ष में कौन नहीं लड़ रहा था वो बताना है, ठीक है दोस्तों। यहाँ पर देखिए रायमल, ठीक है, पृथ्वीराज और कल्याणमल, दोस्तों ये तीनों लड़ रहे थे, ठीक है, राणा सांगा के पक्ष में, लेकिन सूर्यमल नहीं लड़ रहा था। इसमें right answer A number option हो जाएगा। आगे देखिए, खानवा के युद्ध में महाराणा संग्राम सिंह की सेना में कौन शामिल नहीं था? बताइए, महाराणा सांगा की सेना में बताइए कौन शामिल नहीं था खानवा के युद्ध में? दोस्तों देखिए यहाँ पे महमूद लोदी था, हसन खां मेवाती था, मालदेव राठौड़ था, लेकिन दोस्तों ये हकीम खां सूर है, ठीक है, ये जो हकीम खां सूर है ये महाराणा प्रताप के समय था हल्दी घाटी के युद्ध में, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ये छह नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ये राणा सांगा की सेना में शामिल नहीं था। आगे देखिए, खातौली किस जिले में स्थित है? दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? खातौली है ये दोस्तों बूंदी में है, ठीक है, बूंदी कर लेना इसमें। खातौली कहाँ पर है? बूंदी में, तो the number option बिल्कुल सही। आगे देखिए, किस राजपूत सरदार ने खानवा के युद्ध में राणा सांगा के घायल हो जाने के बाद उनका राज चिन्ह धारण करके युद्ध जारी रखा? किस राजपूत सरदार ने खानवा के युद्ध में राणा सांगा के घायल हो जाने के बाद उनका राज चिन्ह धारण करके युद्ध जारी रखा? सही उत्तर हो जाएगा, मैंने अभी बताया था, झाला अज्जा। सही नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्न में से कौन से राजपूत सरदार खानवा के युद्ध में बाबर के विरुद्ध राणा सांगा के पक्ष में लड़े थे? अच्छा प्रश्न है ये दोस्तों। देखिए इसमें राजा भारमल जो ईडर के हैं, वीरमदेव मेड़तिया, ये भी दोस्तों राणा सांगा के पक्ष में लड़े थे। राव बीका और राव लूणकरण, ये दोनों दोस्तों राणा सांगा के पक्ष में नहीं लड़े थे। ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक और दो इसमें सत्य है, कूट का प्रयोग करना था, एन नंबर का ऑप्शन अपना इसमें सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, मेवाड़ के सिंहासन पर राणा सांगा का राज्याभिषेक कब हुआ था? मेवाड़ के सिंहासन पर राणा सांगा का राज्याभिषेक कब हुआ था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये हुआ था 1509 ईस्वी में। बे नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा 1509 ईस्वी में। आगे देखिए, राणा सांगा और बाबर के बीच ऐतिहासिक युद्ध कहाँ लड़ा गया? राणा सांगा और बाबर के बीच ऐतिहासिक युद्ध कहाँ लड़ा गया? दोस्तों ये युद्ध लड़ा गया खानवा में। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा द नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए, महाराणा सांगा ने इब्राहिम लोदी को कौन से युद्ध में पराजित किया था? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा खातौली के युद्ध में। राइट आंसर इसमें बे नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए, राणा सांगा की मृत्यु कब हुई थी? दोस्तों महाराणा सांगा की मृत्यु 30 जनवरी 1528 ईस्वी को हुई थी। ठीक है, यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए दोस्तों, यहाँ पे अब अपना महाराणा प्रताप शुरू हो चुका है। ठीक है, सांगा खत्म, महाराणा प्रताप शुरू। देखिए दोस्तों यहाँ पे महाराणा प्रताप की छतरी कहाँ स्थित है? दोस्तों महाराणा प्रताप की छतरी है ये बांडोली में है। द नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे निम्नलिखित शासकों में से किसने भीलों को अपनी सैन्य व्यवस्था में उच्च स्थानों पर नियुक्त किया? निम्नलिखित शासकों में से किसने भीलों को अपनी सैन्य व्यवस्था में उच्च स्थानों पर नियुक्त किया? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों महाराणा प्रताप ने। ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। देखिए एक प्रश्न पूछा गया था अभी हाल फिलहाल में ft Grade के एग्जाम के अंदर कि महाराणा प्रताप को दोस्तों स्थानीय लोग है वो किस नाम से पुकारते थे? तो कीका। ठीक है, और ये प्रश्न पूछा गया था कि कीका के नाम से किसको जाना जाता है? तो दोस्तों महाराणा प्रताप को। तो दोस्तों राइट आंसर इसमें छह नंबर ऑप्शन हो जाएगा महाराणा प्रताप। आगे देखिए, महाराणा प्रताप का दरबारी पंडित कौन था? महाराणा प्रताप का दरबारी पंडित कौन था? तो दोस्तों चक्रपाणि मिश्र, ये दरबारी पंडित था दोस्तों, द नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए, महाराणा प्रताप का जन्म कब हुआ था? महाराणा प्रताप का जन्म दोस्तों 9 मई 1540 ईस्वी को हुआ था महाराणा प्रताप का जन्म। राइट आंसर बे नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए, अकबर ने महाराणा प्रताप को समझाने के लिए प्रथम संदेशवाहक के रूप में भेजा।
अकबर ने महाराणा प्रताप को समझाने के लिए प्रथम संदेशवाहक के रूप में भेजा, तो किसे भेजा? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, एक ट्रिक है जिसके माध्यम से आप क्रम याद रख सकते हैं, जमा भटो। जमा भटो। सबसे पहले गया जलाल खां, उसके बाद में गया मान सिंह, फिर उसके बाद में भगवान दास और फिर उसके बाद में टोडरमल। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा जलाल खां। तो यहाँ पर the number का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, हल्दी घाटी के युद्ध से पूर्व महाराणा प्रताप से समझौता करने के लिए अकबर ने निम्नलिखित में से किसे भेजा? बताइए। हल्दी घाटी के युद्ध से पूर्व महाराणा प्रताप से समझौता करने के लिए अकबर ने निम्नलिखित में से किसे भेजा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए, इन चारों में से बताना है। तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा इसमें कौन सा? तो दोस्तों देखिए चार शिष्टमंडल भेजे थे, ठीक है, और उसमें देखिए एक जलाल खान का ही नाम है, अमीर जलाल खान, ठीक है, इसी का ही नाम है, बाकी औरों औरों का नाम नहीं है, भगवान दास, टोडरमल, मान सिंह का नाम नहीं है। तो यहाँ पर ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, प्रताप से शांतिपूर्वक अधीनता स्वीकार करवाने के लिए अकबर ने अंतिम शिष्टमंडल किसके नेतृत्व में मेवाड़ भेजा? ये भेजा था दोस्तों, देखिए मैंने आपको बताया था अभी ट्रिक के माध्यम से, जमा भटो, ठीक है दोस्तों, जमा भटो, टो का मतलब टोडरमल, अंतिम में कौन गया था? टोडरमल गया था। The number का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, अकबर ने दिसंबर 1573 में प्रताप को समझाने के लिए किसे भेजा? दोस्तों देखिए मैं आपको यहाँ पे बता दूं, अच्छा प्रश्न है ये, मैंने बताया था आपको जमा भटो ट्रिक के माध्यम से, जय मा भ टो, ठीक है, एकमात्र जलाल खान था वो गया था 1572 में, ठीक है, और बाकी के तीन मानसिंह, भगवान दास और टोडरमल, ये तीनों गए थे दोस्तों 1573 में, ठीक है। अब सबके लास्ट में कौन गया? तो टोडरमल गया, तो टोडरमल दोस्तों दिसंबर में गया है, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? The number का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, मेवाड़ के महाराणा प्रताप के विरुद्ध अंतिम मुगल आक्रमण का नेतृत्व किसने किया? मेवाड़ के महाराणा प्रताप के विरुद्ध अंतिम मुगल आक्रमण का नेतृत्व किसने किया? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों जगन्नाथ ने किया था, जगन्नाथ कछवाहा ने, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें right answer the number option हो जाएगा, जगन्नाथ कछवाहा ने। आगे देखिए, 1578 ईस्वी में कुंभलगढ़ पर किसने आक्रमण किया? 1578 ईस्वी में कुंभलगढ़ पर किसने आक्रमण किया? राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों शाहबाज खान ने। तो यहाँ पर छह नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, मेवाड़ के रक्षक के रूप में निम्न में से किसे स्मरण किया जाता है? दोस्तों वो स्मरण किया जाता है महाराणा प्रताप को। राइट आंसर हो जाएगा the number का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, महाराणा प्रताप के दरबारी विद्वान जिसने मुहूर्त माला ग्रंथ की रचना की वह था।
बताइए, महाराणा प्रताप के दरबारी विद्वान जिसने मूर्त माला ग्रंथ की रचना की वह कौन था? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों चक्रपाणि मिश्र। छह नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही, चक्रपाणि मिश्र। आगे देखिए, महाराणा प्रताप की जन्मस्थली है। दोस्तों महाराणा प्रताप की जन्मस्थली कौन सी है? तो वो है कुंभलगढ़। तो यहाँ पर अपना इसमें right answer the number option. Maharana Pratap का जन्म किस जिले में हुआ? दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वो है राजसमंद जिले में हुआ। छह नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। महाराणा प्रताप की मृत्यु के समय आयु थी, तो दोस्तों मृत्यु के समय आयु है वो थी कितनी? सत्तावन वर्ष। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर हो जाएगा the number option सही। 1540 में जन्म हुआ और पंद्रह सौ सत्तानवे में इनकी मृत्यु हुई। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा the number option सही। आगे देखिए, प्रताप ने पंद्रह सौ पिचासी में अपनी नई राजधानी कहाँ स्थापित की? दिवेर का युद्ध हुआ था दोस्तों पंद्रह सौ बयासी में, जिसे मेवाड़ का मैराथन भी कहा जाता है, और उसके तीन वर्ष पश्चात यानी कि पंद्रह सौ पिचासी में चावंड नई राजधानी बनाई थी महाराणा प्रताप ने। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, महाराणा प्रताप ने अपनी नवीन राजधानी चावंड में कब, आ, कब स्थापित की? अभी बताया था मैंने आपको पंद्रह सौ पिचासी में। छह नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, महाराणा प्रताप ने चावंड को अपनी राजधानी बनाया जो मेवाड़ की राजधानी रहा। बहुत ही अच्छा प्रश्न है और ये काफी बार परीक्षाओं में पूछा भी जा चुका है। महाराणा प्रताप ने चावंड को राजधानी बनाई पंद्रह सौ पिचासी में, लेकिन दोस्तों ये राजधानी है ये कब तक रही? दोस्तों ये राजधानी है ये सोलह सौ पंद्रह ईस्वी तक रही। ठीक है, उसके बाद में मुगलों की अधीनता स्वीकार कर ली गई थी। राइट आंसर इसमें the number का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्न निम्नलिखित में कौन हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप के चंदावल दस्ते में शामिल थे? दोस्तों एक तो है हरावल, ठीक है, जो मैं जो कि मैंने आपको बताया दोस्तों, हरावल एक नाम बताया था थोड़ी देर पहले मैंने, हकीम खा सूर। ठीक है, ये हकीम खा सूर है, ये दोस्तों हरावल दस्ते में था। कौन से दस्ते में था? हरावल दस्ते में। अब हरावल क्या होता है और चंदावल क्या होता है, तो ये तो दोस्तों आप सभी को पता होगा। युद्ध जब होता है तो सेना का जो अग्रिम भाग है, जो सबसे आगे का भाग है, उसको बोलते हैं हरावल। ठीक है, और चंदावल बोलते हैं पीछे का, सेने सेना का जो पीछे का भाग होता है उसको बोलते हैं चंदावल। और चंदावल में पुरोहित गोपीनाथ, राणा पूंजा, जयमल मेहता और चारण जैसा, ठीक है, ये इसमें शामिल थे। ठीक है, कृष्णदास चुंडावत है, ये दोस्तों हरावल में थे। तो ये यहाँ पर हरावल का नहीं चंदावल का पूछा है, तो एक दो तीन पाँच इसका सही उत्तर हो जाएगा। एक दो तीन पाँच।
ठीक है, तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? एक दो तीन पाँच। तो यहाँ पर अपना इसमें द नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, सन पंद्रह सौ छिहत्तर के युद्ध के बाद अकबर ने उदयपुर का प्रशासन किसे सौंपा था? दोस्तों हल्दी घाटी के युद्ध के बाद अकबर ने उदयपुर का प्रशासन किसे सौंपा? सही उत्तर हो जाएगा वो है आमेर के जगन्नाथ कछवाहा को सौंपा था। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, निम्नांकित में से कौन सा साक्ष्य हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप को विजय मानता है? निम्न में से कौन सा साक्ष्य हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप को विजयी मानता है? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों राज प्रशस्ति, राजप्रकाश, जगदीश मंदिर प्रशस्ति, ये तीनों मानते हैं दोस्तों। ठीक है, राइट आंसर हो जाएगा यह सभी द नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन से राजपूत सरदार हल्दी घाटी युद्ध में राणा प्रताप के पक्ष में लड़े? निम्नलिखित में से कौन से राजपूत सरदार हल्दी घाटी युद्ध में राणा प्रताप के पक्ष में लड़े? तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? देखिए दोस्तों, नहीं सामाजिरी, ये इसमें दोस्तों इसमें नाम लिख लेना राम सिंह तंवर, ठीक है, या राम साहा भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इसमें देखिए हल्दी घाटी के युद्ध में राणा प्रताप के पक्ष में कौन लड़े थे वो अपने को यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पर देखिए राम सिंह तंवर, बीला जाला सॉरी यानी कि जाला बीदा, रावत, कृष्णदास चुंडावत, ये तीनों लड़े थे। माधो सिंह कछवाहा नहीं लड़ा था दोस्तों। यहाँ पर एक दो तीन है वो इसमें बिल्कुल सत्य हो जाएगा। The number का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, हल्दी घाटी के युद्ध में मुगल बादशाह अकबर की सेना का नेतृत्व किसने किया था? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वो किया था दोस्तों किसने, ये तो सभी को पता होगा दोस्तों। सही उत्तर हो जाएगा मानसिंह प्रथम ने नेतृत्व किया था अकबर की सेना का। आगे देखिए, हल्दी घाटी के युद्ध को निम्न में से किस विद्वान ने खमनोर का युद्ध कहा? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वो है अबुल फजल ने खमनोर का युद्ध कहा था हल्दी घाटी के युद्ध को। चालीस नंबर का प्रश्न है, हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की रक्षा किसने की? हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की रक्षा किसने की? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों झाला बीदा ने की रक्षा। तो राइट आंसर इसमें बे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की भील सेना का कमांडर था। दोस्तों भील सेना का कमांडर था वो था दोस्तों राणा पूंजा। ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा राणा पूंजा। आगे देखिए दोस्तों, वीर विनोद के अनुसार हल्दी घाटी युद्ध में मुगल सेना की संख्या कितनी थी? दोस्तों हल्दी घाटी युद्ध में मुगल सेना की संख्या थी अस्सी हजार। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, महाराणा प्रताप के हाथी का नाम था। दोस्तों महाराणा प्रताप के हाथी का नाम क्या था?
बताइए। तो दोस्तों यहाँ पर राम प्रसाद इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए चेतक है वो घोड़े का नाम था और मर्दाना है ये मान सिंह के हाथी का नाम था। तो यहाँ पर ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं किया तो एक बार सभी के सभी मित्र हैं वो वीडियो को लाइक कर दीजिए, और मैं जितने भी प्रश्न करवा रहा हूँ उनको परीक्षा में जाने से पहले आपको ज़रूर देखना है, ठीक है। और आप प्लेलिस्ट ज़रूर चेक कीजिएगा, वहाँ पे आपको अलग अलग फोल्डर मिल जाएंगे, तो वो पिछली भी जो क्लासें हैं वो ज़रूर देखें। देखिए जेम्स टोड ने निम्न में से किस युद्ध को मेवाड़ के इतिहास का मैराथन कहा? दोस्तों मेवाड़ का मैराथन कौन से युद्ध को कहते हैं? दिवेर के युद्ध को, जो कब हुआ था? पंद्रह सौ बयासी में हुआ था, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे छह नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए मेवाड़ के महाराणा राज सिंह के द्वारा किस राजकुमारी के साथ विवाह करने के कारण औरंगजेब उनसे नाराज था? बताइए। दोस्तों मेवाड़ के महाराणा राज सिंह के द्वारा किस राजकुमारी के साथ विवाह करने के कारण औरंगजेब उनसे नाराज था? तो दोस्तों किशनगढ़ की राजकुमारी थी चारुमती, उनसे विवाह औरंगजेब करना चाहता था, लेकिन चारुमती विवाह है औरंगजेब से नहीं करना चाहती थी, ठीक है दोस्तों। तो विवाह किसके साथ में हुआ? राज सिंह के साथ में हुआ, ठीक है। तो इसकी वजह से राज सिंह से नाराज हो गया था औरंगजेब, ठीक है। तो यहाँ पर ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए निम्न में से किस राजपूत शासक ने विजय कटकातु की उपाधि धारण की? विजय कटकातु की उपाधि है ये धारण की थी दोस्तों किसने? तो ये महाराणा राज सिंह ने विजय कटकातु की उपाधि धारण की थी, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा इसमें ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा इसमें, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे देखिए राज सिंह से संबंधित क्वेश्चन प्रारंभ हो चुके हैं। आगे देखिए महाराणा राज सिंह का शासनकाल रहा है। दोस्तों महाराणा राज सिंह का जो शासनकाल है ये रहा है तो दोस्तों ये जो सोलह सौ बासठ से लेके सोलह सौ अस्सी तक, ठीक है, सोलह सौ बासठ से लेके सोलह सौ अस्सी तक राज सिंह का कार्यकाल रहा है। तो यहाँ पर अपना इसमें right answer A number option सही, सोलह सौ अस्सी तक रहा है, ठीक है। आगे देखिए सत्रहवीं शताब्दी के इस सिसोदिया राठौड़ गठबंधन में मेवाड़ का शासक कौन था? सत्रहवीं शताब्दी में सिसोदिया राठौड़ गठबंधन में मेवाड़ का शासक कौन था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए? मेवाड़ का शासक था इसमें कौन बताइए? तो दोस्तों वो था महाराणा राज सिंह प्रथम। यहाँ पर ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए महाराणा प्रताप के किस सौतेले भाई को अकबर ने जहाजपुर की जागीर प्रदान की थी? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा इसमें वो है जगमाल सिंह को। यहाँ पर छह नंबर का option right answer Jagmal Singh. आगे देखिए महाराणा राज सिंह ने मारवाड़ के किस शासन को मुगलों के विरुद्ध आश्रय दिया?
महाराणा राज सिंह ने मारवाड़ के किस शासक को, शासक है ये, ठीक है, मारवाड़ के किस शासक को मुगलों के विरुद्ध आश्रय दिया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें अजीत सिंह। ब नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा, अजीत सिंह। आगे देखिए दोस्तों यहाँ पे इक्यावन नंबर प्रश्न है, किसे महाराणा प्रताप का पथ प्रदर्शक कहा जाता है? किसे महाराणा प्रताप का पथ प्रदर्शक कहा जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो है दोस्तों राव चंद्रसेन को महाराणा प्रताप का पथ प्रदर्शक कहा जाता है। ब नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब अपना महाराणा प्रताप के बाद में सॉरी राव चंद्रसेन शुरू हो चुका है, ठीक है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन से राजपूत सरदार हल्दी घाटी के युद्ध में राणा सांगा के पक्ष में लड़े थे? ठीक है, राणा सांगा के पक्ष में, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, देखिए राम सिंह तंवर जिनको राम साहब बोलते हैं, बीदा झाला, रावत कृष्ण चुंडावत, ये तीनों दोस्तों हल्दी घाटी के युद्ध में राणा प्रताप की तरफ से लड़े थे। अशोक परमार है ये दोस्तों राणा सांगा के समय था, ठीक है, जिसको बिजोलिया की जागीर दी थी राणा सांगा ने अशोक परमार को। तो यहाँ पर एक दो तीन इसमें सत्य है, तो यहाँ पर अपना इसमें ब नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए यहाँ पे राजस्थान के निम्नलिखित शासकों में से किसे पंद्रह सौ छिहत्तर में चंद्रसेन के दमन हेतु मुगल सेना के साथ भेजा गया था? राजस्थान के निम्नलिखित शासकों में से किसे पंद्रह सौ छिहत्तर में चंद्रसेन के दमन हेतु मुगल सेना के साथ भेजा गया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों बीकानेर के राय सिंह को, ठीक है। तो यहाँ पर the number का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, बीकानेर के राय सिंह को, ठीक है। अब अपना राय सिंह शुरू हो चुका है और चंद्रसेन भी शुरू हो रहा है, ठीक है। देखिए पंद्रह सौ चौहत्तर में चंद्रसेन के विद्रोही होने पर अकबर ने उसे दंड देने के लिए किसे भेजा था? दोस्तों अकबर ने उसे दंड देने के लिए राय सिंह को भेजा था। तो दोस्तों इसमें राइट आंसर हो जाएगा, इसमें किसे भेजा था? तो दोस्तों राय सिंह को भेजा था, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर the number option. आगे देखिए यहाँ पे पंद्रह सौ बहत्तर तिहत्तर ईस्वी में अकबर ने जोधपुर किसको सुपुर्द किया? पंद्रह सौ बहत्तर तिहत्तर ईस्वी में अकबर ने जोधपुर किसको सुपुर्द किया? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों बीकानेर के राय सिंह को सुपुर्द किया। तो यहाँ पर ब नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में अकबर की सेना के अधिकार के बाद जोधपुर का प्रशासक किसे नियुक्त किया गया? पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में अकबर की सेना के अधिकार के बाद जोधपुर का प्रशासक किसे नियुक्त किया गया? सही उत्तर हो जाएगा दोस्तों वो है बीकानेर के राय सिंह को। यहाँ पर the number option बिल्कुल सही। आगे देखिए मारवाड़ के चंद्रसेन ने मुगलों से संघर्ष के लिए किस स्थान पर सेना को संगठित किया? मारवाड़ के चंद्रसेन ने मुगलों से संघर्ष के लिए किस स्थान पर सेना को संगठित किया?
तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है भाद्राजून में। ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा भाद्राजून में। अट्ठावन नंबर प्रश्न है, मारवाड़ का भूला बिसरा नायक किसे कहा जाता है? मारवाड़ का भूला बिसरा नायक है वो किसे कहा जाता है? तो दोस्तों राव चंद्रसेन को कहा जाता है मारवाड़ का भूला बिसरा राजा। ठीक है, फारसी इतिहासकारों ने दोस्तों इसको हसमत वाला राजा भी कहा है, मालदेव को। ठीक है, सॉरी वो तो मालदेव को कहा है। ठीक है, और मालदेव का ही पुत्र था राव चंद्रसेन। ठीक है, तो यहाँ पर है मारवाड़ का भूला बिसरा राजा दोस्तों राव चंद्रसेन को कहते हैं। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, चंद्रसेन अपने राज्य की आम जनता में अलोकप्रिय क्यों हो गए, बताइए। दोस्तों चंद्रसेन अपने राज्य की आम जनता में अलोकप्रिय क्यों हो गए? क्योंकि दोस्तों यहाँ पर देखिए महाजन वर्ग से धन की लूट। ठीक है, तो यहाँ पर अपना इसमें ब नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, मारवाड़ का कौन सा शासक स्वतंत्रता प्रेमी था जिसने मुगलों की अधीनता स्वीकार नहीं की? तो वो था दोस्तों राव चंद्रसेन। यहाँ पर the number का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, अकबर की शाही सेना ने किसके नेतृत्व में जोधपुर पर कब्जा किया? अकबर की शाही सेना ने किसके नेतृत्व में जोधपुर पर कब्जा किया? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें हुसैन कुली खां के नेतृत्व में। सही नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, मेवाड़ एवं मारवाड़ की संयुक्त सेनाएं मुगलों के द्वारा कहाँ पराजित की गई थी? दोस्तों मुगलों के द्वारा ये देवारी में 1680 में पराजित की गई थी। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर सही नंबर ऑप्शन सही। आगे देखिए, 1564 में चंद्रसेन के कौन से भाई ने अकबर के दरबार में उपस्थित होकर चंद्रसेन के विरुद्ध सहायता मांगी? 1564 ईस्वी में चंद्रसेन के कौन से भाई ने अकबर के दरबार में उपस्थित होकर चंद्रसेन के विरुद्ध सहायता मांगी? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों राम सिंह ने। ठीक है, राइट आंसर इसमें बे नंबर ऑप्शन राय सिंह। आगे देखिए, बीकानेर के शासक राय सिंह का शासनकाल था। बीकानेर के शासक राय सिंह का शासनकाल था तो दोस्तों ये शासनकाल था 1574 से 1612 ईस्वी तक। तो यहाँ पर अपना इसमें सही नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, बीकानेर के महाराजा राय सिंह गद्दी पर कब बैठे? तो दोस्तों 1574 में बैठे। सही नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, बीकानेर का कौन सा शासक अकबर और जहांगीर दोनों की सेवा सेना में रहा? बीकानेर का कौन सा शासक अकबर और जहांगीर दोनों की सेना में रहा? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों राय सिंह। ठीक है, राय सिंह है ये दोस्तों। यहाँ पे देखिए ब नंबर का ऑप्शन कर लेना, एस दे दे रखा ब कर लेना। ठीक है, अपन पढ़ी यहाँ पे राय सिंह रहे हैं तो दोस्तों राय सिंह ही आएगा इसमें। ठीक है, राय सिंह अकबर और जहांगीर दोनों की सेवा में रहा था। आगे देखिए, ये काट दीजिए दोस्तों इसमें, ठीक है, सॉरी सही है। देखिए राव राय सिंह को राजपूताने का कर्ण किसने कहा? दोस्तों राजपूताने का कर्ण किसे कहा जाता है? तो दोस्तों राय सिंह को कहा जाता है। और किसने कहा ये? तो मुंशी देवी प्रसाद ने कहा था दोस्तों राजपूताने का कर्ण राय सिंह को। सही नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, कतिपय राजपूत शासकों की सूची नीति नीचे दी जा रही है। देखिए इनमें से किन्हीं दो का चयन किए, चयन कीजिए जिन्होंने मुगलों का दोस्तों सहयोग किया। मुगलों का सहयोग किसने किया? तो दोस्तों मानसिंह और राय सिंह दोनों ने सहयोग किया, राणा सांगा और चंद्रसेन ने विरोध किया। तो यहाँ पर तीन और चार इसमें बिल्कुल सत्य है, ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। आगे देखिए, किस राजपूत राजा की मृत्यु बुरहानपुर में हुई? तो दोस्तों इसका सही उत्तर हो जाएगा बुरहानपुर में किसकी मृत्यु हुई? तो दोस्तों वो है राय सिंह की मृत्यु बुरहानपुर में हुई। सही नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, अकबर द्वारा निम्नलिखित में से किस शासक को शमशाबाद एवं नूरपुर की जागीर एवं राय की उपाधि दी गई? अकबर द्वारा निम्नलिखित में से किस शासक को शमशाबाद एवं नूरपुर की जागीर एवं राय की उपाधि दी गई? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें बीकानेर के राय सिंह को। सही नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। आगे देखिए, मान सिंह को बीकानेर का सूबेदार किस वर्ष नियुक्त किया गया? मान सिंह को बीकानेर का सूबेदार किस वर्ष नियुक्त किया गया? इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें पंद्रह सौ उनासी, सॉरी, पंद्रह सौ उनबे ईस्वी। यहाँ पर सही नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। Sorry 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 इसमें देखिए बिहार का सूबेदार किस वर्ष नियुक्त किया? दोस्तों बिहार का सूबेदार पंद्रह सौ सत्तासी में नियुक्त किया था। सही नंबर का ऑप्शन राइट आंसर पंद्रह सौ सत्तासी में। आगे देखिए, जहांगीर ने बादशाह बनने के बाद किस राजपूत शासक के मनसब में कमी की थी? दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा वो है राजा मानसिंह के मनसब में कमी की थी। बे नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, अकबर द्वारा मानसिंह को निम्नलिखित में से कौन से मुगल प्रांतों का सूबेदार यानी कि राज्यपाल नियुक्त किया गया था? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों काबुल, बिहार और बंगाल, इन तीनों का दोस्तों सूबेदार नियुक्त किया था। ठीक है, अकबर ने मानसिंह को, गुजरात का नहीं किया था। तो यहाँ पर अपना इसमें राइट आंसर एक दो तीन हो जाएगा। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, निम्नलिखित में से किस राजपूत मनसबदार को अकबर ने फर्जंद की उपाधि प्रदान की? फर्जंद की उपाधि है ये दोस्तों किसे प्रदान की? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा मानसिंह को। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही, मानसिंह। मानसिंह चल रहा है अपना, ठीक है, कछवाहा शासक। आगे देखिए, महाराजा मानसिंह की मृत्यु कहाँ हुई थी? दोस्तों मानसिंह की मृत्यु हुई थी महाराष्ट्र में।
यहाँ पर the number का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, अकबर ने सर्वोच्च मनसब सात हजार इक्कीस राजपूत शासक को दिया था। सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों राजा मान सिंह को। सही नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, किस सन में अकबर ने मान सिंह को सात हजार जात व छह हजार सवार का मनसब प्रदान किया? दो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा वो है सोलह सौ पाँच ईस्वी में। तो इसमें the number का ऑप्शन बिल्कुल सही। आगे देखिए, अकबर के संरक्षण में मानसिंह द्वारा अपना प्रथम सैन्य अभियान किसके विरुद्ध किया गया? अकबर के संरक्षण में मानसिंह द्वारा अपना प्रथम सैन्य अभियान किसके विरुद्ध में किया गया? सही उत्तर हो जाएगा वो है दोस्तों इसमें सुरजनहाडा के में। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन बिल्कुल सही, सुरजनहाडा। आगे देखिए, सम्राट अकबर ने सात हजार का मनसब एवं फरजंद की उपाधि किसे प्रदान की? सम्राट अकबर ने सात हजार का मनसब एवं फरजंद की उपाधि किसे प्रदान की? राइट आंसर हो जाएगा वो है मानसिंह। यहाँ पर ए नंबर का ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा मानसिंह। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन आमेर के शासक मानसिंह प्रथम के संरक्षण में था? निम्नलिखित में से कौन आमेर के शासक मानसिंह प्रथम के संरक्षण में था? राइट आंसर हो जाएगा वो है नरोत्तम कवि। यहाँ पर अपना इसमें ए नंबर का जो ऑप्शन है वो इसका बिल्कुल सही उत्तर इसमें हो जाएगा। तो दोस्तों इसी के साथ मैंने ये आपको जो टॉपिक करवाया है ये दोस्तों मुगल और राजपूत शासक से संबंधित था, ठीक है। और इस टॉपिक के अंदर दोस्तों देखिए ft Grade के जो सिलेबस, प्रथम पेपर के सिलेबस के अनुसार अपना टॉपिक था। इसमें देखिए कौन-कौन से राजा शामिल किए गए थे, तो इसमें राणा सांगा, महाराणा प्रताप, मान सिंह, चंद्रसेन, राय सिंह और राज सिंह से संबंधित ही अपन ने यहाँ पे प्रश्न पढ़े हैं और यही सिलेबस में दे रखा है, ठीक है। और प्लेलिस्ट चेक कीजिएगा, वहाँ पे आपको फोल्डर मिल जाएगा अलग-अलग, तो आप वहाँ जाके पिछली क्लासेस जरूर देखें। और Aaradhya RAS Academy के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन को दबाएं, वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के पास में शेयर जरूर करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।